नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Manish motivational classes में। आज हम Number system का पांचवा क्लास लेकर आए हैं। चलिए अब हम प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन सेम है, थोड़ा चेंज किया गया है। क्या चेंज किया गया है? क्वेश्चन को देखते हुए घबराना नहीं है। डायरेक्ट आप बताइए, नहीं दिख रहा है A cube minus B cube को क्या पलट दिया, पहले A cube minus B cube ऊपर था, अब नीचे कर दिया। तो कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट आप ऊपर वाला जो सेम रहने दीजिए, इसको हम ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, यानी कि 610 को ए मानेंगे तो ए गुना ए तो ए स्क्वायर प्लस ए गुना B A B plus B Guna B तो बी स्क्वायर, ये हो जाएगा, ऊपर का हो गया। अब नीचे क्या है, A cube minus B cube, A cube minus B cube का फॉर्मूला अभी हम बताएं, क्या करेंगे, A minus B direct into A square plus A B plus B square, दोनों सेम है तो कट जाएगा। आ क्या गया हमारा वन बटे ए माइनस बी। हम क्या बोले, जब भी A cube minus B cube का क्वेश्चन आए तो डायरेक्ट ए माइनस बी कीजिए, आंसर आ जाएगा। लेकिन A cube minus B cube ऊपर रहेगा तो हमारा ऊपर आंसर आ जाएगा, यदि A cube minus B cube को नीचे कर देगा तो वन बटे आंसर आ जाएगा। तो वन बटे ए का मान आपको था 610, बी का मान था आपका 210, ए का मान आपका 610 था और बी का मान 210 था। अब बताइए इसको घटाएंगे हम, वन बटे छः सौ दस में दो सौ दस घटेगा तो कितना आ जाएगा, वन बटे चार सौ। इस प्रश्न का आंसर आ गया वन बटे चार सौ। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब यहाँ ध्यान दीजिए, प्रश्न को चेंज किया गया, वहां हमारा A cube minus B cube का प्रश्न दिया था, यहाँ A cube plus B cube का प्रश्न दिया। अब देखिए इसमें फार्मूला क्या होगा, यदि हम 936 को मान लें ए और एक सौ सैंतीस को हम मान लेते हैं बी, तो हमारा हो गया ए गुना ए गुना ए तो A cube plus B cube. अब A cube minus B cube का फार्मूला तो आप समझ गए। अब A cube plus B cube का फार्मूला देखिए, A cube plus B cube रहेगा तो हम डायरेक्ट पहले ए प्लस बी कर देंगे। जैसे A cube minus B cube था तो वहां माइनस करते थे, यहाँ पे प्लस है तो प्लस करेंगे, into A square plus B square minus A B, ये फार्मूला होता है। अब इसको हम सोल्व करते हैं, A cube plus B cube आता है या नहीं। अब ए को ए स्क्वायर से गुना कीजिएगा तो ए क्यूब हो जाएगा, प्लस ए को बी स्क्वायर से गुना कीजिएगा तो ए बी स्क्वायर हो जाएगा, ए को माइनस ए बी से गुना कीजिएगा तो ए स्क्वायर बी हो जाएगा, प्लस बी को ए स्क्वायर से गुना कीजिएगा तो ए स्क्वायर बी हो जाएगा, प्लस बी को बी स्क्वायर से गुना कीजिएगा तो बी क्यू हो जाएगा, माइनस ए बी में बी गुना करेंगे तो ए बी स्क्वायर हो जाएगा। यहां तक तो ठीक है। देखिए अब क्या कट रहा है, A B square, A B square minus में है प्लस में कट गया, A square B, A square B plus minus में कट गया, आगे हमारा A cube plus B cube, A cube plus B cube, A cube plus B cube दोनों सेम हो गया। तो हम कह सकते हैं A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, A plus B into A square plus B square minus A B. ये ध्यान रखना है, यहाँ पे माइनस ए बी हमेशा होगा। चलिए अब हम लोग प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न यहाँ कह रहा था A cube plus B cube, तो A cube plus B cube का फॉर्मूला हमारा क्या हो गया direct A plus B into A square plus B square minus A B, और नीचे आपका दिया हुआ ही है A square minus A B minus A B plus B square, दोनों सेम है तो कट जाएगा। तो अब यहाँ क्या बच गया, ए प्लस बी, ए और बी का जो मान है बैठा दीजिए। ए का मान है आपका 936 प्लस बी का मान है 137, 936 में 137 को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका दस सौ तिहत्तर। दस सौ तिहत्तर इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान यही देना है, जब भी प्रश्न में A cube plus B cube का प्रश्न देगा तो ए प्लस बी करेंगे आंसर आ जाएगा। यदि बटे में दे दे A cube plus B cube तो वन बटे जो भी है आंसर आ जाएगा। चलिए अब सेम क्वेश्चन हम इसी टाइप का क्वेश्चन एक क्वेश्चन और देते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए प्रश्न लग रहा है कि चेंज हुआ है, लेकिन प्रश्न में कोई चेंजिंग नहीं हुआ है। प्रश्न क्या है, जैसे देखिए 680 गुना 680 यहाँ प्लस दे दिया है, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं, 320 गुना 320 माइनस 680 गुना 320, ठीक है, यहाँ तक कुछ अगर समझ में नहीं आ रहा है। नीचे क्या दिया 680 गुना 680 गुना 680, अब यहाँ से समझ में आ रहा है, यानी कि 680 को ए मान लेते हैं, 320 को बी मान ले, लेते हैं, यानी A cube plus B cube नीचे दिया है तो ऊपर जो दिया है लिख देंगे, तो हम इसको डायरेक्ट भी बना सकते हैं। आपको A cube plus B cube नीचे दिया है तो A plus B into A square plus B square minus A B, तो कट ही जाएगा, तो क्या डायरेक्ट आ जाएगा आपका वन बटे ए प्लस बी। अभी हम समझाएं इसको डायरेक्ट बना सकते हैं वन बटे ए प्लस बी। ए का मान आपको दिया है 680 प्लस बी का मान दिया आपको 320, वन बटे छह सौ अस्सी में हम 320 को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 700, यानी कि 1000। 600 और 300 कितना होगा 900, और ये दोनों मिलाकर हो गया 100, 900 और 100 1000, वन बटे एक हजार इस प्रश्न का आंसर हो गया। अब कैसे हुआ देख सकते हैं, फिर से एक बार दिखा देते हैं आपको हम। ऊपर ए गुना ए तो ए स्क्वायर प्लस बी गुना बी तो बी स्क्वायर माइनस ए गुना बी, और नीचे दिया हुआ है A cube plus B cube, ये तो रह ही जाएगा सेम, इसको तो हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं, इसको कर सकते हैं। A cube plus B cube का फॉर्मूला होता है A plus B into A square plus B square minus A B, ये दोनों कट जाएगा तो आ जाएगा वन बटे ए प्लस बी। यही तो हम बोले इसको डायरेक्ट क्या करेंगे, वन बटे ए प्लस बी करेंगे, आंसर आ जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये एक प्रश्न आप खुद बना सकते हैं क्योंकि पिछले क्लास में आपको इस टाइप का प्रश्न बताए हैं। क्वेश्चन थोड़ा चेंज हो गया है, समझना है आपको। इसको हम मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी, तो क्या समझ में आ रहा है, A square minus B square. तो A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है आपको पता है, हम आपको प्रूफ भी किए थे। A square minus B square का फॉर्मूला होता है A plus B into A minus B. एक बार जोड़ते हैं एक बार घटाते हैं, बस अब आपका सोल्व हो गया, इतना ही समझना था। तो हमारा होता है A square minus B square का formula A plus B into A minus B, यही होता है। अब इसी पे हम बनाएंगे, इसको हम मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं हम बी। तो एक बार जोड़ेंगे दो सौ छप्पन प्लस एक सौ चौवालीस और दो सौ छप्पन माइनस एक सौ चौवालीस, और नीचे हमारा दिया हुआ एक सौ बारह। अब दो सौ छप्पन में एक सौ चौवालीस को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, छः चार दस का जीरो बाकी एक, पाँच चार नौ एक दस का जीरो बाकी एक, दो एक तीन एक चार, चार सौ। और दो सौ छप्पन में एक सौ चौवालीस को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ बारह, और नीचे एक सौ बारह दिया हुआ है, एक सौ बारह एक सौ बारह कट जाएगा तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा हमारा चार सौ। कितना आसान था, आपको डायरेक्ट देख के ही बना सकते थे। A square minus B square, A plus B into A minus B, A plus B करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा चार सौ, और ए माइनस बी जैसे करेंगे तो एक सौ बारह आ जाएगा, जैसे एक सौ बारह आया नीचे भी एक सौ बारह कट जाएगा डायरेक्ट, तो चार सौ इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए आपके सामने एक नया प्रश्न दिए हैं, दिया गया है root under what minus one का स्क्वायर बराबर आठ माइनस रूट अंडर अट्ठाईस। अब इसका बोल रहा है इतना बराबर क्या होगा। अब इसमें निकालना है आपको किसका, रूट का मान। रूट के अंदर क्या है वाट, यानी कि इसको मान लेते हैं एक्स, रूट एक्स का मान आपको पूछ रहा है। अब इसको हम कैसे सोल्व करेंगे, देखिए इसको सोल्व करने का एक ही तरीका है। यदि आपको रूट अट्ठाईस का मान कितना होगा आप बताइए, रूट अट्ठाईस को लिखेंगे हम सात गुने दो गुने दो, सात दूना चौदह दूना अट्ठाईस, ये दो गो में एक दो बाहर आएगा, रूट अंडर सात हो जाएगा। अब यही आपको ध्यान देना है, जैसे रूट सात आ गया तो हम इसको लिख सकते हैं, इसको हम बनाएंगे रूट सात माइनस वन है तो माइनस वन का स्क्वायर।
यानी कि हम आठ माइनस रूट अट्ठाईस को हम रूट सेवन माइनस वन का स्क्वायर लिख सकते हैं या नहीं, इसको चेक करते हैं। लिखे हैं कैसे, रूट अट्ठाईस का मान तोड़ें तो टू रूट सेवन आया, जैसे रूट अंदर सेवन आया तो रूट सेवन लिखेंगे, माइनस वन है तो माइनस वन लिखेंगे, का स्क्वायर तो स्क्वायर तो लिखेंगे। अब इसको हम सोल्व करेंगे तो आठ माइनस रूट अट्ठाईस आना चाहिए। अब ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर रूट सात का स्क्वायर मतलब सात, A square plus B square minus two A B, सात एक आठ माइनस टू रूट सेवन, आठ माइनस टू रूट सेवन आ गया। इतना ही था ना, रूट टू रूट सेवन का मतलब कितना, रूट अंडर अट्ठाईस, दोनों आ गया। तो हमारा ये जो भी लिखे हैं सही लिखे हैं। चलिए ठीक है, ये सही है। इधर हमारा कितना था, root under x minus one का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा, माइनस वन से माइनस वन कट जाएगा, रूट से रूट कट जाएगा, तो एक्स का मान कितना आ गया सेवन। अब जब x का मान सेवन आ गया, इस प्रश्न का आंसर हमारा सेवन आ गया, तो अब आपको क्या ध्यान देना है, जब भी इस टाइप का प्रश्न कभी भी रहे एग्जाम में तो आपको क्या करना है, रूट अंडर अट्ठाईस का मान तोड़िएगा, जो रूट के अंदर बचेगा वही इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हमारा। जैसे हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे लिखिए root under seven minus one का स्क्वायर बराबर आपको हम दे दें छः माइनस रूट अंडर बीस। ये प्रश्न हम आपको दिए हैं, इस प्रश्न का आप सोल्व करके डायरेक्ट आंसर बताइए। क्या कीजिएगा डायरेक्ट, पहले आपको क्या समझ में आ रहा है, ये क्या है, ये रूट सेवन नहीं है, मान लेते हैं इसको हम एक्स, यही एक्स का मान आपको निकालना है। तो डायरेक्ट रूट बीस का मान तोड़ेंगे, रूट बीस का मान तोड़ेंगे क्या आएगा, पांच दूना दस दूना बीस, यानी टू रूट फाइव। जैसे रूट फाइव आया तो इस प्रश्न का आंसर हमारा फाइव हो गया। कैसे चेक कर सकते हैं आप, इसको हम लिखेंगे रूट फाइव माइनस वन का स्क्वायर, इसको हम तोड़ेंगे तो इतना आना चाहिए A square plus B square minus two A B, पाँच एक छः माइनस टू रूट फाइव, छः माइनस टू रूट फाइव आ गया तो सही है हमारा। तो इधर हमारा हो जाएगा root under x minus one का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कटेगा, माइनस वन से माइनस वन कटेगा, रूट से रूट कटेगा, तो एक्स का मान कितना आ गया फाइव। ध्यान आपको यही रखना है, इतना करने का जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट आपको ध्यान रखना है रूट बीस का मान तोड़ेंगे, जो रूट के अंदर आएगा वही एक्स का वैल्यू हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ ध्यान दीजिए, प्रश्न दिया है वन पूर्णांक वन बटे टू प्लस ग्यारह पूर्णांक एक बटे दो प्लस एक सौ ग्यारह पूर्णांक एक बटे दो, इसी टाइप का प्रश्न दिया गया, यानी कि वन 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 बढ़ते गया। तो डायरेक्ट हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप लोग क्या करते थे, दो एक तीन बटे दो, प्लस ग्यारह दूना बाईस, एक तेईस बटे दो। अब इतना लिखेंगे फिर एलसीएम लेंगे, कितना समय लगेगा। डायरेक्ट हम इसको सोल्व करते हैं कैसे, देखिए देखिए एक कितना चार बार दिया है, तीन बार दिया है, दो बार दिया है, एक, एक बार दिया है, सबको आगे वाला को जोड़ेंगे, जितना आगे है सबको जोड़ेंगे। एक दो तीन चार, चार तीन दो एक, कैसे जोड़ेंगे देखिए, एक दो तीन चार दिया, इधर तीन दिया है, इधर दो दिया, एक दिया, ये हो जाएगा चार तीन दो एक, ठीक है, लिख दिए। Plus one by two, one by two, one by two, one by two, LCM लेंगे, नीचे टू हो जाएगा, one plus one plus one plus one, यानी चार बटे दो। कैसे, one by two plus one by two plus one by two plus one by two, यही एलसीएम लेंगे दो हो जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा one plus one plus one plus one, direct चार बटे दो, चार बटे दो आ गया। यही चार बटे दो हम यहाँ पे लिख रहे हैं, ये दो से काटेंगे दो दूना चार, यानी बारह सौ चौंतीस प्लस दो, यानी बारह सौ छत्तीस इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। कितना आसान से हम लोग बनाए हैं। डायरेक्ट क्या करना है आपको, डायरेक्ट आगे वाला को सबको जोड़ देना है, जो एलसीएम आएगा ले लेना है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे हम आपको देते हैं इसी में, इसको आराम से लिख लीजिए। जैसे हम दे दें आपको आठ पूर्णांक वन बाई टू माइनस तीन पूर्णांक एक बटे चार प्लस दो पूर्णांक तीन बटे चार बराबर आठ। ये प्रश्न पूछ रहा है आपको। अब इसको हम कैसे सोल्व कीजिएगा, इसमें माइनस भी दिया है, कोई दिक्कत नहीं। आगे वाला जोड़ेंगे आठ और दो कितना होगा, आठ दो दस, दस में तीन माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा सात, तो आगे हो गया सात प्लस आगे यहाँ दिया one by two minus one by two plus तीन बटे चार, सात प्लस एलसीएम लेंगे यहाँ पे चार आ जाएगा, दो दूना चार माइनस दो दूना चार प्लस तीन, सात प्लस तीन दो पाँच, पाँच में दो माइनस होगा कितना हो जाएगा आप बता सकते हैं, दो में दो माइनस होगा तो खत्म हो जाएगा, तीन बटे चार हो गया हमारा ये डायरेक्ट। तो सात प्लस तीन बटे चार का मतलब क्या हो गया, सात पूर्णांक तीन बटे चार हम लिख सकते हैं इसको या नहीं लिख सकते। जब कभी कभी एग्जाम में ऐसे दे देगा सात प्लस तीन बटे चार, तो हम सात पूर्णांक तीन बटे चार लिख सकते हैं। कैसे, आप इसको चेक कीजिए। आप हम जैसे आपको दे दें सात प्लस तीन बटे चार, एलसीएम लीजिएगा तो चार आ जाएगा नीचे, सात चौक अट्ठाईस प्लस चार में चार कटेगा तीन हो जाएगा, अट्ठाईस और तीन कितना आ जाएगा इकतीस बटे चार। अब चार से हम भाग देंगे इकतीस में कितना बार में लगेगा, चार सत्ते अट्ठाईस, बचा कितना उनतीस तीस इकतीस, तीन बच तीन बच गया तो तीन बटे चार, सात पूर्णांक तीन बटे चार आ गया डायरेक्ट। अब इतना सोल्व किए तो आया, हम क्या बोले डायरेक्ट सात प्लस तीन बटे चार है तो प्लस हटाइए, डायरेक्ट सात पूर्णांक तीन बटे चार लिख दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। इस प्रश्न का आंसर आ गया आपका। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।